बैंकों में बार बार पुराने नोट बदलवाने वालों पर रोक लगाने के लिए केंद्र सरकार नोट वाली स्याही का इस्तेमाल कर रही है, लेकिन अब केंद्र सरकार को अपना फैसला बदलना पड़ सकता है, क्योंकि चुनाव आयोग ने स्याही के इस्तेमाल पर जरूरी सावधानी बरतने को कहा है। आयोग ने वित्त मंत्रालय को पत्र लिखकर कहा है कि वे निर्वाचन आयोग की अनुमति के बिना चुनाव के काम आने वाली अमिट स्याही प्रयोग न करें। स्याही का इस्तेमाल होता है तो जरूरी सावधानी बरती जाए, खास तौर पर बाएं हाथ की तर्जनी पर स्याही न लगाई जाए। दरअसल शनिवार को चार लोकसभा और आठ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है। ऐसे में चुनाव आयोग का कहना है कि अगर लोगों की उंगली पर अभी स्याही लगेगी तो चुनाव के दौरान समस्या पैदा होगी। चुनाव में इसका दुरुपयोग हो सकता है। इससे आयोग की निष्पक्ष और पारदर्शी चुनाव कराने की नीति पर पानी फिर सकता है। आपको बता दें कि जिन संसदीय क्षेत्रों में उपचुनाव होने हैं उनमें असम की लखीमपुर संसदीय सीट, मध्य प्रदेश की शहडोल सीट और पश्चिम बंगाल की कूच बिहार और तामलुक सीटें हैं। इसके साथ ही असम, अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, पुडुचेरी और त्रिपुरा की दो सीटों सहित आठ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होंगे। लखीमपुर लोकसभा सीट सर्बानंद सोनोवाल के छोड़ने से खाली हुई थी। सोनोवाल अभी असम के मुख्यमंत्री हैं। इन चुनावों की मतगणना 22 नवंबर को होगी। पिछले दिनों सरकार ने बैंकों में भीड़ कम करने के लिए स्याही लगाने की व्यवस्था शुरू की है, लेकिन अब चुनाव आयोग की आपत्ति के बाद केंद्र सरकार क्या विकल्प लाती है, ये देखना फिलहाल बाकी है। देखते रहिए DB Live.